नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel exam Guru में। दोस्तों, हमारी जो बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज चल रही है रेलवे परीक्षा 2024 के लिए GK, GS and GA के 5000 प्रश्नों की, उसके अंतर्गत आज बारहवें नंबर का वीडियो है। इसके पहले हमने 11 वीडियो सीरीज के कंप्लीट कर लिए। अगर आपने नहीं देखे हैं तो आप जरूर देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रखूँगा, साथ साथ आइए बटन पर। अब आपको ये बता देता हूँ कि जो हम 5000 प्रश्न आपको कंप्लीट करवा रहे हैं वो basically NTPC group D, ALP, junior engineer और RPF एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए बनाए गए। आपको पता होगा कि 2024 में बहुत ज़्यादा वैकेंसीज आने वाली है रेलवे के अंतर्गत, और हमने उसी के लिए आज से ही आपके लिए इसी महीने से ये सीरीज़ स्टार्ट की है, बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज़। अगर ये 5000 क्वेश्चंस आपने अच्छे से कंप्लीट कर लिए तो यकीन मानिए कि आपके जो GK, GS और जीए का जो सेक्शन होता है रेलवे की एग्जाम में, उसमें इस सेक्शन में आपको 100% मार्क्स आने की पूरी पूरी संभावना है। साथ साथ मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि हर क्वेश्चंस के लिए मैं आपको यहाँ पर 10 सेकंड का वक्त देता हूँ। अगर आपको समय कम लग रहा है तो आप वीडियो पॉज करके आंसर दीजिए, लेकिन कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए हर क्वेश्चन का आंसर। और मैं पिछले वीडियो से जितने भी वीडियो आए हैं उनसे 20% क्वेश्चंस रिपीट करता हूँ। आप देखेंगे कुछ क्वेश्चन रिपीट होते हैं, वो इसलिए होते हैं क्योंकि जिससे कि आपका साथ साथ रिवीजन भी चलता रहे। और आप देखेंगे कि 50 में से अगर आपके मार्क्स आप कैलकुलेट करते हैं तो आप पाएंगे कि आपके मार्क्स हर वीडियो में इंप्रूव होंगे। ये एक इम्प्रूवमेंट का तरीका भी है, साथ साथ रिवीजन का तरीका भी है, और बहुत ही महत्वपूर्ण ये सीरीज़ है। सभी वही प्रश्न है जिस प्रकार के क्वेश्चंस रेलवे पूछता है। चलिए बिना टाइम वेस्ट के आज का हमारा बारहवें नंबर का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अगर आपको हमारी ये सीरीज़ पसंद आई है तो आप वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को व्हाट्सएप पर शेयर ज़रूर कर दें। व्हाट्सएप, फेसबुक सब जगह शेयर ज़रूर कर दें। साथ साथ वीडियो के आखिरी में आपको ज़रूर बताना है कि आपके नंबर कितने आए हैं और आप किस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। चाहे आप ntpc की तैयारी कर रहे हो, ग्रुप d की तैयारी कर रहे हो, RPF की तैयारी कर रहे हो, या फिर अगर आप जूनियर इंजीनियर की तैयारी कर रहे हैं या फिर ALP, जिस भी एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हैं कमेंट बॉक्स में आखिरी में जरूर बताएं और प्लीज़ वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। भारत में सर्वाधिक महत्वपूर्ण व्यावसायिक वन इनमें से कौन से हैं? बतलाएंगे कौन से हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, उष्णकटिबंधीय अर्ध सदाबहार वन। उष्णकटिबंधीय अर्ध सदाबहार वन। चालुक्य विक्रम संवत का प्रचलन किसने किया? चालुक्य विक्रम संवत का प्रचलन इनमें से किसने किया? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number C, Vikramaditya sixth. किसने किया था? विक्रमादित्य छठवें ने। उन्नीस सौ पंचानवे में पारित अस्पृश्यता अपराध अधिनियम को वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? तो किस नाम से जाना जाता है इसे? इसका सही उत्तर है option number D right answer, civil अधिकार संरक्षण अधिनियम। सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम।
मौलिक अधिकारों के बारे में सुनवाई करने का अधिकार निम्न को प्रदान किया जाता है। तो किसको प्रदान किया जाता है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन ए, सर्वोच्च न्यायालय को प्राप्त है यह अधिकार, मौलिक अधिकारों के बारे में सुनवाई करने का। कुओं और नलकूपों द्वारा सिंचाई में अग्रणी राज्य इनमें से कौन सा है? तो कौन सा राज्य है सबसे आगे? इसका सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन ए गुजरात, जहां पर सबसे अधिक कुओं और नलकूपों के द्वारा नलकूपों के द्वारा सिंचाई की जाती है। किलिमंजारो पर्वत निम्न में से किस महाद्वीप में स्थित है? इसका सही उत्तर होगा option number C right answer, Africa महाद्वीप में स्थित है किलिमंजारो पर्वत। किस प्रदेश में ब्रिटिश के विरुद्ध बिरसा मुंडा का संचलन रहा था? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन बी छोटा नागपुर में। कहां पर हुआ था? छोटा नागपुर में। निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को महाद्वीपों का महाद्वीप भी कहा जाता है? तो किसको कहा जाता है दोस्तों महाद्वीपों का महाद्वीप? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए एशिया। एशिया महाद्वीप को महाद्वीपों का महाद्वीप भी कहा जाता है। भारत की राष्ट्रीय आय का प्रमुख स्रोत इनमें से कौन सा है? राष्ट्रीय आय का प्रमुख स्रोत बतलाना है आपको। इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन बी सेवा क्षेत्र, सर्विस सेक्टर से सबसे ज़्यादा आय होती है भारत को। भारतीय संविधान सभा के प्रथम दिन के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? बतलाएंगे दोस्तों किसने की थी इनमें से? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन डी सच्चिदानंद सिन्हा के द्वारा की गई थी अध्यक्षता प्रथम अधिवेशन की। जायरे का आधुनिक नाम क्या है? बतलाएंगे जायरे का आधुनिक नाम क्या है? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों option number A is right answer, Congo गणराज्य। जायरे का आधुनिक नाम क्या है? कांगो गणराज्य। राष्ट्रकुलकालीन कन्नड़ साहित्य के त्रिरत्न में शामिल नहीं था, कौन नहीं था शामिल? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सायन, जबकि पंप, पोन्न और रन्न तीनों ही कन्नड़ साहित्य के त्रिरत्न में शामिल थे। निम्नलिखित में से कौन मुद्रादायिनी फसलों का समूह है? बतलाना इनमें से कौन सी मुद्रादायिनी फसलों का समूह है, बतलाएंगे।
इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन ए कपास, चाय, आलू एवं जूट, जो कि मुद्रादायिनी फसलों की श्रेणी में आती है, मुद्रादायिनी फसलों की श्रेणी में। तारपीन का तेल प्राप्त किया जाता है, बताएंगे दोस्तों किससे प्राप्त किया जाता है तारपीन का तेल, किस पेड़ से? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन डी चीड़ के पेड़ से प्राप्त किया जाता है। चीड़ का जो पेड़ होता है उससे प्राप्त किया जाता है तारपीन का तेल। इनमें से किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था? कौन सी फसल का ज्ञान नहीं था? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों तंबाकू, जबकि जो गेहूं और चावल फसलों का उनको ज्ञान था, तंबाकू का नहीं था। निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में आंतरिक जलमार्ग का सबसे अधिक विकास हुआ है, सर्वाधिक विकास हुआ है? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों option number C right answer, Europe महाद्वीप में हुआ है आंतरिक जलमार्ग का सबसे अधिक विकास। दो विद्युत आवेशों के बीच लगने वाले बल से संबंधित है, कौन सा नियम संबंधित है बतलाएंगे? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों कुलाम का नियम, option number B right answer, Coulomb का नियम। निम्न में से किस प्रांत में सोयाबीन खेती के अंतर्गत क्षेत्र सर्वाधिक है? तो सबसे ज्यादा सोयाबीन की खेती कहां पर होती है? सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन सी मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य में सोयाबीन की खेती सबसे अधिक क्षेत्र में होती है। डोल ड्रम क्या है बतलाएंगे दोस्तों, डोल ड्रम क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए उष्णकटिबंधीय पवन पट्टी को कहा जाता है डोल ड्रम, उष्णकटिबंधीय पवन पट्टी। मेंडलीफ के अनुसार तत्वों के गुण आवर्ती फलन होते हैं। बताएंगे दोस्तों तत्वों के गुण आवर्ती फलन होते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए परमाणु भार के। किसके होते हैं? परमाणु भार के होते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप भारत और श्रीलंका के मध्य स्थित है? बताना इनमें से कौन सा द्वीप भारत और श्रीलंका के मध्य स्थित है? इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी रामेश्वरम, जो कि भारत और श्रीलंका के बीच स्थित है, रामेश्वरम द्वीप। पारिस्थितिक तंत्र मतलब इकोसिस्टम शब्दावली किसने प्रस्तुत की थी? तो किसने प्रस्तुत की थी इकोसिस्टम? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन डी टैंसले ने की थी प्रस्तुत इकोसिस्टम शब्दावली, टैंसले।
जैन परंपरा के अनुसार जैन धर्म में कुल कितने तीर्थंकर हुए थे? तो कितने हुए थे तीर्थंकर? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन सी 24 तीर्थंकर हुए थे जैन धर्म में, 24 तीर्थंकर। वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण इनमें से किसकी उपासना था? बताएंगे दोस्तों किसकी उपासना था वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, प्रकृति की उपासना वैदिक धर्म का मुख्य उद्देश्य था। हीरा और ग्रेफाइट होते हैं, देखिए क्या होते हैं हीरा और ग्रेफाइट एक दूसरे के। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों option number A is right answer, हीरा और ग्रेफाइट एक दूसरे के अपर रूप होते हैं। मुगल प्रशासन में मुहतसिब था, मुगल प्रशासन में मुहतसिब कौन था? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों लोक आचरण अधिकारी को कहा जाता था मुहतसिब। किसको कहा जाता था मुगल काल में? लोक आचरण अधिकारी। गर्मी के दिनों के दौरान मिट्टी के बर्तन में रखा पानी ठंडा हो जाता है, निम्नलिखित संवृत्ति के कारण, किस कारण हो जाता है बताएंगे? इसका सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन डी, वाष्पीकरण की प्रक्रिया के कारण मिट्टी के बर्तन में रखा पानी ठंडा हो जाता है गर्मी के दिनों में। आंध्र प्रदेश का गठन कब किया गया था? बतलाएंगे आंध्र प्रदेश का गठन इनमें से किस वर्ष किया गया था? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, 1953 में गठन किया गया था आंध्र प्रदेश का, 1953 में। किस प्राकृतिक प्रदेश में मानव को अत्यधिक संघर्षमय जीवन व्यतीत करना पड़ता है? इसका सही उत्तर है option number D is right answer, उष्ण तथा शीत मरुस्थल प्रदेशों में। कहां पर? उष्ण तथा शीत मरुस्थल प्रदेशों में। यदि किसी धातु को खाना पकाने के बर्तन बनाने में प्रयुक्त किया जाता है तो ताप चालकता कैसी होना चाहिए? तो उस बर्तन की ताप चालकता कम होना चाहिए। तो option A is right answer, ताप चालकता कम होना चाहिए। विश्वविख्यात जोग या गरसोप्पा जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? कहां पर, किस राज्य में स्थित है बतलाएंगे? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों कर्नाटक। कौन से राज्य में स्थित है गरसोप्पा या फिर जोग जलप्रपात? कर्नाटक राज्य में। अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन कौन कर सकता है? बतलाएंगे अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन कौन कर सकता है?
इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी, दो तिहाई बहुमत से राज्यसभा पारित कर सकती है। कौन कर सकता है? दो तिहाई बहुमत से राज्यसभा। मानव शरीर में पैरों की हड्डियां हैं, मतलब दोस्तों मानव शरीर में पैरों की हड्डियां इनमें से कौन सी है? इसका सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन बी फिबुला एवं टीबिया, जो कि मानव शरीर में पैरों की हड्डियां हैं। जापान का मैनचेस्टर कहलाता, बताएंगे दोस्तों जापान का मैनचेस्टर किसको कहा जाता है? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी ओसाका, जो कि जापान का मैनचेस्टर कहलाता है। गांधीनगर जवाहर सागर तथा राणा प्रताप सागर बांध किस नदी पर निर्मित है? इसका सही उत्तर जाएगा दोस्तों option number C right answer Chambal. किस नदी पर स्थित है? चंबल नदी पर। 1946 का कैबिनेट मिशन तीन मंत्रियों ने गठित था। निम्नलिखित में से कौन इसका सदस्य नहीं था? नहीं था पूछा गया है। इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी लॉर्ड एमरी नहीं थे, जबकि लॉर्ड पैथिक, एवी अलेक्जेंडर और सर स्टैनफोर्ड क्रिप्स इसके सदस्य थे। भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से किस पद का उल्लेख नहीं है? बतलाएंगे किस पद का उल्लेख नहीं है संविधान में? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी उप प्रधानमंत्री। देखिए संविधान में कहीं पर भी उप प्रधानमंत्री शब्द का उल्लेख नहीं है। निम्नलिखित में से कौन से ग्रहों के चारों ओर घूमने वाले उपग्रह नहीं है? मतलब किस ग्रह के चारों ओर कोई उपग्रह नहीं है? इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी बुध और शुक्र ग्रह। इनके कोई चारों ओर कोई घूमने वाला कोई भी उपग्रह अवेलेबल नहीं है। कोडाईकनाल किस पर्वत श्रृंखला पर स्थित है? बताएंगे कोडाईकनाल इनमें से किस पर्वत श्रृंखला पर स्थित है? इसका सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन ए पालनी। किस पर्वत श्रृंखला पर स्थित है? पालनी पर्वत श्रृंखला पर। त्वरण ज्ञात करने का सही सूत्र कौन सा है? त्वरण, त्वरण का आपको फॉर्मूला बताना है। इसका राइट आंसर है दोस्तों option A, A equal to V minus U upon T. Option A is right answer.
सहसंयोजी यौगिक का उदाहरण है, बतलाएंगे सहसंयोजी यौगिक का उदाहरण इनमें से कौन सा है? राइट आंसर है दोस्तों option number C, C A H two, सहसंयोजी यौगिक का उदाहरण है ये सी ए एच टू। उन्नीसवीं सदी के उत्तरार्ध में नव हिंदुवाद के सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि कौन थे? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन बी स्वामी विवेकानंद। कौन थे? स्वामी विवेकानंद। किसके मौजूदगी के कारण शरीर के भीतर रक्त जमता नहीं है? तो किसकी मौजूदगी के कारण ऐसा होता है? हेपेरिन के कारण ऐसा होता है कि हमारे शरीर के भीतर रक्त जमता नहीं है, हेपेरिन। ऑक्सीकरण अभिक्रिया में विद्युत ऋणात्मक तत्व समूह के अनुपात में क्या होता है बतलाएंगे? इसका राइट आंसर दोस्तों वृद्धि होती है। ऑक्सीकरण अभिक्रिया में विद्युत ऋणात्मक तत्व समूह के अनुपात में हमेशा वृद्धि होती है। महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्री उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो कहाँ पर स्थित है बतलाएंगे? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों option D Port Blair. Mahatma Gandhi राष्ट्रीय समुद्री उद्यान पोर्ट ब्लेयर में स्थित है। महानदी, नर्मदा तथा सोन नदियां कहाँ से निकलती है? कहाँ से निकलती है तीनों नदियां? इसका सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन डी अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती है महानदी, नर्मदा और सोन नदी। कौन व्यक्ति अनुसूचित जाति या जनजाति का सदस्य है, इसका निर्धारण करने का अधिकार किसको है? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन ए राष्ट्रपति इसका निर्धारण करते हैं। कौन करते हैं? राष्ट्रपति। यदि पृथ्वी में कार्बन डाइऑक्साइड ना हो तो भूपृष्ठ का तापमान क्या प्रभाव पड़ेगा भूपृष्ठ के तापमान पर? इसका सही उत्तर हो जाएगा option number C right answer, वर्तमान से कम हो जाएगा। जो भूपृष्ठ का तापमान होगा जो वर्तमान है उससे बहुत कम हो जाएगा। सभी लवण होते हैं, बतलाएंगे सभी लवण किस प्रकार के होते हैं? इसका सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी विद्युत अपघट्य होते हैं। कैसे होते हैं? विद्युत अपघट्य।
संविधान निर्माताओं ने किस पर विशेष ध्यान दिया था? बताएंगे दोस्तों, संविधान निर्माताओं ने इनमें से किस पर विशेष ध्यान दिया था? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए, प्रस्तावना पर। किस पर ध्यान दिया था? सबसे अच्छी क्या है? प्रस्तावना। तो दोस्तों आज का हमारा ये वीडियो कंप्लीट हो गया है। रेलवे का जो हम पाँच हज़ार क्वेश्चंस कंप्लीट कर रहे हैं उसके अंतर्गत आज का हमारा ये वीडियो कंप्लीट हो गया है। अब आपको कमेंट बॉक्स में आपको ये बताना है कि आपको पचास में से इस वीडियो में कितने मार्क्स आए। साथ साथ आप कमेंट बॉक्स में ये भी जरूर बताएं कि आप रेलवे की किस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। अगर ntpc की कर रहे हैं तो ntpc लिखिए, ग्रुप d की कर रहे हैं तो ग्रुप d लिखिए, या फिर alp, rpf या फिर आप जूनियर इंजीनियर, जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, जिससे कि हम नेक्स्ट वीडियो इस तरह के बनाएं जिसमें इन एग्जाम्स के क्वेश्चंस ज़्यादा से ज़्यादा कवर कर पाएँ। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ फेसबुक, व्हाट्सएप पर ज़रूर शेयर करें और वीडियो को प्लीज़ एक लाइक जरूर करें। वीडियो देखने के बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।